स्वागत है आपका the Himalayan study YouTube channel पर। हम आशीष कुमार रस्तोगी आज आपके सामने हम महत्वपूर्ण सूचना लेकर आए हैं। आज हम इस वीडियो में आपको महत्वपूर्ण जानकारियाँ देंगे, इसलिए आप लोग इस वीडियो को पूरा जरूर देखें और आप लोग हमारे इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो देखिए, पहली इसमें न्यूज़ है आपके लिए कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि अभी संपूर्ण लॉकडाउन नहीं लगेगा। यानी कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने स्पष्ट कर दिया है कि उत्तर प्रदेश में संपूर्ण लॉकडाउन नहीं लगेगा। जैसा कि हमने आपको एक वीडियो प्रोवाइड कराई थी 18 अप्रैल को, उसमें ये बताया था कि उत्तर प्रदेश में पाँच शहरों में लॉकडाउन लग सकता है और ये आदेश दिया था हाई कोर्ट ने, लेकिन इस पर जो है पूर्ण रूप से सहमत नहीं है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री। ये आपको ध्यान रखना है कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने स्पष्ट कर दिया है कि उत्तर प्रदेश में अभी कोई भी ऐसा ऐलान नहीं किया जाएगा जिससे संपूर्ण लॉकडाउन लगाया जाए। और इसके बाद इसमें न्यूज है आपकी, दूसरी न्यूज है इसमें कि ब्रिटिश प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन 25 अप्रैल को भारत की राजकीय यात्रा पर नहीं आएंगे। ब्रिटेन के इस समय प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन हैं, इनकी राजकीय यात्रा थी 25 अप्रैल को, जो कि रद्द कर दी गई है। और इससे पहले ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन 26 जनवरी 2021 को भारत की राजकीय यात्रा पर आने थे, लेकिन वह दौरा भी इसमें रद्द किया गया था क्योंकि कोरोना वायरस की वजह से वह दौरा रद्द हुआ था। और दूसरी बार भी यह दौरा कोरोना वायरस की वजह से रद्द करना पड़ा है। और इसके बाद तीसरी सूचना है आपके लिए कि सिविल सेवा का साक्षात्कार नहीं होगा। जैसा कि अभी हाल ही में 2021 में सिविल सेवा का साक्षात्कार होना था, यानी कि इंटरव्यू, वह इस समय रद्द कर दिया गया है। आगे उसकी कोई भी डेट आती है तो हम आपको इसी चैनल के माध्यम से जानकारी दे देंगे। और इसके बाद न्यूज है आपकी, वैज्ञानिकों ने माना है कि हवा से फैलता है कोरोना। ये स्पष्ट रूप से वैज्ञानिकों ने कह दिया है कि कोरोना जो है हवा के माध्यम से भी फैलता है। इसलिए आप लोग इस वीडियो को पूरा जरूर देखें और ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप में वीडियो शेयर करना ना भूलें।
ताकि सभी को ये जानकारी मिल जाए। और आप लोग हमारे इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें आप लोग। तो इसी प्रकार की नई नई अपडेट के लिए देखते रहिए आप लोग हमारा channel the Himalayan study YouTube channel. धन्यवाद।